मौसम में तब्दीली आ रही है, जिस वजह से मिजाज में भी तब्दीली आ रही है और तबीयत ख़राब हो गई थी हमारी, इस वजह से ये वीडियो अपलोड करने में थोड़ा सा टाइम लग गया। अस्सलाम वालेकुम, welcome back to sangmere vlogs। तो ये वीडियो है Gadbadjhala shopping haul की। जैसे कि एक शॉर्ट्स हमने अपलोड किया था कि Gadbadjhala shopping vlog coming soon करके, तो वही है ये। यहाँ पर थोड़ी सी झलक दिखा दें ताकि आप लोग कनेक्ट कर सकें। ये हमारे Gadbadjhala व्लॉग की एक छोटी सी झलक है। और अब शुरू करते हैं shopping haul. तो पहला ये ब्रेसलेट है ऑक्सीडाइज्ड, जिसमें कुछ स्टोन है अलग अलग कलर के लगे हुए, तो ये है। और लिया था हमने एक फ़ोन कवर। तो मेरे फ़ोन पर ट्रांसपेरेंट वाला जो कवर होता है वही था, वो कुछ दिनों में गंदा हो जाता है ना, तो वो हो गया था। तो इस वजह से एक फ़ोन मतलब फ़ोन कवर की शॉप देखी हमने, तो वहाँ से हमने ये ले लिया था। हमको थोड़ा सा ऐसे चाहिए भी था गर्लिश सा, थोड़ा पता चले कि <laughs> किसी लड़की मतलब फीमेल फ़ोन कवर है ये वाला। और एक चीज़ हम क्लियर कर दें कि जो Gadbadjhala हम लोग गए थे वो किसी की शादी की शॉपिंग के पर्पज़ से गए थे, तो उस हिसाब की ही चीज़ें हैं इसमें। वही कुछ वही सारी शॉपिंग हमने शेयर की है जो ली थी। तो यहाँ पर सबसे पहले ये दो नोज़ पिन हैं जो कि दबाने वाली हैं, बस नाक में ऐसे लगा के दबा दिया जाता है। तो वही है, एक एक स्टोन की है, एकदम नाजुक सी और गोल्डन सी। तो पता नहीं अब इसका इस्तेमाल होएगा या नहीं, लेकिन बस ये ले ली है, एहतियातन रख लिया है, दिख गई थी तो। और ये है एक चूड़ी केस, bangle box जो होता है, चूड़ी चूड़ियाँ रखने का डब्बा, तो वो है ये। और ऊपर से ना ये थोड़ा सा ऐसे कुशनिंग हुई हुई है इसमें। हम लोग पहले वो ट्रांसपेरेंट वाला जो होता है ऊपर से जिसमें से दिखती है चूड़ियाँ, वो वाला ढूंढ रहे थे, लेकिन वो नहीं मिल रहा था। मिल भी जो रहा था उसमें अच्छा नहीं लग रहा था, तो ये सही लग रहा था। और इसका कलर ना ऐसे सामने से भी आ, मतलब रियल में ज़्यादा थोड़ा सा अच्छा लगता है, पिंक पिंक सा है। और ये है सारी चूड़ियाँ।
जैसे ही ये जो है बॉक्स खुला तो ध्यान आया कि इसमें तो चूड़ियाँ मिक्स हैं। हम लोग जहाँ भी हम लोग गए कहीं दिखी तो वहाँ से ले ली थी। और ये अभी हम क्लियर करते हैं कौन सी कहाँ की हैं। ये चारों gadbadjhala की ही हैं चूड़ियाँ। और अभी इसको हम लगा लें, फिर हम दिखाते हैं दूसरा रॉड। तो इसमें मिक्स चूड़ियाँ हैं, तो जो दूसरी जगहों की चूड़ियाँ हैं वो पहले अलग कर देते हैं ताकि आप लोगों को क्लियर समझ में आए। तो ये जो है ये तीनों चूड़ियाँ ये भी वहीं की हैं, gadbadjhala की ही हैं। वैसे तो हम gadbadjhala का ही व्लॉग बना रहे थे, लेकिन अब इत्तेफाक से डब्बों ये इस डब्बे में रखी हुई थी चूड़ियाँ सारी, तो दिख गई, तो इस वजह से हम बता दे दे बता दें कि कौन सी कहाँ की है, ताकि एक आइडिया हो जाए। और ऐसा नहीं है कि जो कहीं और की है वो यहाँ नहीं मिलेगी, gadbadjhala में वही सेम यहाँ पर भी मिलती है। बस ये है कि हम लोग कहीं गए, इत्तेफाक से दिखी तो ले ली थी। और ये ये है, ये सारी जो लगी हुई हैं ये सारी लुलु मॉल की हैं, जिसमें ये साइड में जो सिल्वर वाला है वो दोनों दोनों साइड में सिल्वर वाला वो भी लुलु मॉल का है, बीच में जो दोनों है मरून और गोल्डन ये भी लुलु मॉल का है। और ये ये लुलु मॉल का हो गया। और ये वाला जो है ये दोनों ये भूतनाथ का था। तो अब चूड़ी के बॉक्स में था तो हमने बता दिया है। वैसे ये <laughs> ये जो shopping haul है ये बाकी सारा gadbadjhala का ही है। और इस तरह की भी जो हमने लुलु मॉल से ली है या भूतनाथ से ली है, ये सारी चूड़ियाँ यहाँ पर भी अवेलेबल हैं gadbadjhala में भी, तो ऐसा कोई इशू नहीं है। बस हमने एक दिखा दिया है क्योंकि खुल गया था डब्बा, बॉक्स में थी चूड़ियाँ तो हमने दिखा दी हैं। और ये इस तरह से हो गया हमारा चूड़ी का बॉक्स। तो हम लोगों ने बहुत बड़ा नहीं लिया है, सिर्फ दो रॉड का लिया है ताकि सही रहे, कैरी करते बने। और चूड़ियों में भी जैसे सब ऐसे मैच कर कर के नहीं ली है, बस जो अच्छी लगी वो ले ली है, ऐसे लिया है, क्योंकि मिक्स और मैच करके पहन लेते हैं ना खुद अपने हिसाब से। और यहाँ पर ये है मेकअप बॉक्स। तो मेकअप बॉक्स भी बहुत ज़्यादा हैवी या ऐसे स्टेप्स वाला नहीं लिया है, बस एक सिंपल सा बॉक्स है, वो भी चूड़ी के इससे मैच करता हुआ। और ये भी सेम कलर है, सेम सब कुछ है, बस यहाँ पर इसका इस तरह का हैंडल लिया है, जान के ऐसा लिया है।
क्योंकि ये वाला ना सही होता है, जो वो वाला, वो वैसा हैंडल होता है सिल्वर या गोल्डन वाला, जैसा कि चूड़ी के, चूड़ी वाले बॉक्स में था, वो वाला उतना अच्छा नहीं लगता है जितना ये सही लगता है, कैरी करते बनता है और कुछ टूटने वगैरह का भी डर नहीं होता। और ये एक सिंपल सा बॉक्स है, नॉर्मली जैसे खोलते हैं ज़िप, तो वैसे ही खोलेंगे और इसमें कोई भी ऐसे स्टेप वगैरह नहीं है कि इसमें बहुत सारे स्टेप्स खुलते हों या कुछ, बस ये है, इसमें makeup रखा हुआ है, makeup के सारे प्रोडक्ट्स हैं। तो इनका हम एंड में दिखाएंगे कि इसमें क्या-क्या है। फ़िलहाल बस ये बॉक्स देखिए कि एक makeup बॉक्स भी है। तो इस तरह का ये है सिंपल सा बॉक्स और मीडियम साइज़ का है, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, बहुत छोटा नहीं है, सही है, कैरी करते बनेगा, कहीं भी आना जाना हो कुछ भी हो तो उस हिसाब से ही लिया है। और ये है एक makeup पाउच, तो ये थोड़ा ऐसे शिमर सा है, शिमरी सा और चमकीला। <laughs> तो इसमें भी आ, वैसे तो ये भी makeup ही रखने के लिए, जो भी रखिए आप, जो भी चीज़ें समझ में आए, तो इसमें क्रीम वगैरह है, वाइप्स वगैरह हैं, ये सब कुछ है। तो ये है एक। और अब हम लोगों ने लिया था एक आर्टिफिशियल सेट, तो जिसमें एक नथ है और इयररिंग्स है, नेक पीस है और ये टीका है। टीका टीका जो है वो इयररिंग्स से बनवाया है हम लोगों ने, और साइड में जो लगाते हैं झूमर या पासा क्या बोलते हैं उसको, वो है। तो पास से हम दिखाते हैं, ये ये इस तरह का है, लखनवी कुंदन बोलते हैं इसको, लखनवी कुंदन का सेट है ये। और इसको ऊपर से छुएंगे ना, इसमें कुछ भी ऐसे नहीं फील होता, मतलब उभरा उभरा सा जैसे नग होता है उस तरह का नहीं होता, पीछे से बिल्कुल क्लीन होता है और थोड़ा ना रफ सा होता है, जैसे बहुत ज़्यादा फिनिशिंग नहीं होती है इसमें। और ये थोड़ा सा ना कैमरा भी ऐसे फोकस <laughs> नहीं हो पा रहा है, कभी कभी सही से हो पा रहा है, कभी नहीं हो पा रहा है। तो देखिए ये है एक इस तरह का सेट, माशाल्लाह, और अच्छा लग रहा था, ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा था। और इसमें इसमें भी मतलब ये जो हाथ में पहनते हैं शौकबंद वगैरह ना, वो सब कुछ आता है, लेकिन वो सब कुछ हम लोगों ने नहीं लिया था, बस इतना ही लिया है जितना दिख रहा है। और ये है एक ट्रांसपेरेंट पाउच जिसमें शावर जेल, मॉइस्चराइज़र, मतलब लोशन, बॉडी लोशन वगैरह ये सब कुछ है, शैम्पू, कंडीशनर, ये ये सारा कुछ है इसमें। और ये जो है makeup बॉक्स जो था, जो हमने बोला था एंड में दिखाएंगे कि इसमें क्या क्या है, तो यहाँ पर वही है। अब वही हम आ, खोल रहे हैं दिखाने के लिए। तो सबसे पहले ये कॉटन बॉल्स आती हैं makeup उतारने के लिए, और ये काजल है और लिप बाम। तो देखनी पड़ेंगी हमें भी सारी चीज़ें क्या क्या हैं। ये क्या है, लॉन्ग स्प्रे, अरे लॉन्ग स्टे makeup फिक्सर। वो makeup करने के बाद ऐसे स्प्रे करते हैं ना फिक्स करने के लिए कि ख़राब ना हो makeup वो। और ये है छोटा सा क्यूट सा <laughs> बॉक्स है जिसमें ब्रशेज़ हैं छोटे छोटे से, तो ये है। और इसका जो है इसमें लाइनर, ये लाइनर है नहीं मस्कारा है शायद, हाँ मस्कारा। और ये लाइनर है, लिक्विड लाइनर है, पता नहीं ये लगाया कैसे जाएगा। <laughs> तो वही है। ये आईब्रो पेंसिल है। और ये जो है इसमें ना मतलब बहुत ज़्यादा ऐसे makeup नहीं है, makeup की चीज़ें बहुत ज़्यादा वाली। बस हम लोग गए थे, हम लोगों ने बजट बताया कि ये बजट है और इसके अंदर चीज़ें चाहिए, तो उस हिसाब से ले ली। उन चीज़ों में भी कुछ चीज़ें जैसे कुछ चीज़ें बताई कि ये वाले में ये वाला दे दीजिए या इसको सस्ता कर दीजिए या ये चीज़ महंगी कर दीजिए, इस तरीके से, लेकिन सब बजट के अंदर ही लिया है। और ये क्या है, ये प्राइमर। तो सारी ही चीज़ें हैं तकरीबन तकरीबन, लेकिन बहुत ज़्यादा वाली ऐसे नहीं है कि मतलब अलग अलग सब कुछ हो। और जैसे होता है ना कि बहुत सारी चीज़ें उस उस हिसाब का नहीं है, बस जितना यूज़ में आ पाएगा वही चीज़ें ली गई हैं, तो वही है। और ये जो है एक छोटा सा makeup, ये आई शेडो पैलेट जो होता है वो है, तो इसमें भी था, इसमें और बड़े में भी था, थोड़ा हम लोग देख रहे थे तो, लेकिन ना फिर हम लोगों ने सोचा कि छोटा रखते हैं, मतलब कम शेड्स रहें लेकिन अच्छे रहें, मतलब जो मतलब लगाने पे टिके रहें, क्या बोलते हैं उसको, याद नहीं आ रहा उसका एग्जैक्ट वर्ड क्या होता है, तो जो भी है टिकने वाला होना चाहिए, तो डार्क रहे। यहाँ पर ये देखें, ये थोड़ा सा हल्का हल्का सा टच करके हमने लगाया है अपने हाथ पर, तो ये इस तरह का ऐसे शेड आएगा। तो इतने ही इतने ही शेड्स में इंसान खेल सकता है आराम से, ऐसा नहीं कि बहुत सारे की ज़रूरत पड़ेगी या ये वो, इतना कुछ हम लोग कर भी नहीं सकते हैं। और ये एक, ये क्या है, ओह, क्या बोलते हैं इसको, हम्म, ब्लेंडर, ब्लेंडर याद आया। सोचने बहुत देर सोचना पड़ गया कि उसको क्या बोलते हैं। कभी-कभी ऐसा होता है ना कि चीज़ें ऐसे ज़ुबान पर आती नहीं है कि क्या है, एकदम से बोल दो बोलते बोलते। और ये एक फजूल सी लिपस्टिक ले ली थी, पता नहीं कैसा सा शेड है इसका, वो गलती से आ गई है शायद। <laughs> तो सारी चीज़ें ऐसे खोल के नहीं दिखा सकते क्योंकि इतना ज़्यादा डिटेल इन सब के बारे में पता भी नहीं है, और जब ज़्यादा जानकारी नहीं हो ना तो ज़्यादा ऐसे बताना भी नहीं चाहिए कि पता नहीं कोई ट्राई करने लग गया तो बोलेगा कि ये दिख-, दिखा रही थी, बता रही थी और, अ, ऐसा फजूल सा निकल गया है ना। तो इन सब चीज़ों के बारे में साफ बात बता दें कि हमें कोई जानकारी नहीं है इन प्रोडक्ट्स के बारे में, बस हम लोगों ने बजट के हिसाब से चीज़ें ले ली हैं, कुछ उसी में, अ, कुछ को थोड़ा अच्छा कर दिया है, कुछ को मतलब नॉर्मल रखा है। तो ये सारे ये, ये जो है ये टोनर है, उससे पहले क्ली-, क्लींजिंग के लिए था, तो वही कुछ है। और ये एक है, अ, जिसमें ये क्या है, अ, हाँ ये काम की चीज़ें दिखाते हैं। तो इसमें ना तीन चीज़ें हैं, अ, जिसमें ब्लश आएगा, हाइलाइटर आएगा और काउंटोर करते हैं ना, जैसे फेस को शेप वगैरह देते हैं ना, तो वो, तो ये तीनों चीज़ें हैं। तो इसको ऐसे हम प्रॉपर नहीं खोल रहे हैं ना, क्योंकि इसके मिरर में हमारा सारा जुगाड़ दिख रहा था कि हम किस तरह से टोकरी वोकरी पर रख के शूट कर रहे हैं, तो इसलिए। तो ये पिंक वाला ब्लश है, उसके साइड में राइट साइड लेफ़्ट साइड में हाइलाइटर है और वो डार्क वाला काउंटोरिंग के लिए। तो यहाँ पर हो चुका है हमारा मेकअप बॉक्स खाली, खाली हो चुका है क्या? नहीं नहीं, बाकी है अभी। तो इसमें है एक पेंसिल, लिप लाइनर जो होता है, लिप लाइनर वो है, तो उसकी भी बस एक ही पेंसिल ली है हम लोगों ने, ये वाले कलर की। तो देख सकते हैं ये एक कलर है, बस एक पेंसिल ली है। और एक लिया था क्या, एक, एक लिपस्टिक है, मतलब एक तो हमने लिपस्टिक दिखाई ना फजूल से फजूल से शेड वाली, पता नहीं उसका क्या इस्तेमाल होना है, और एक ये वाला था। तो ये वाली जो थी ना, ये समझ में नहीं आ रही थी कि इसको ये खुलेगी कैसे। तो ये तो खैर ऊपर से इसका वो जो है वो हटा दिया था हमने, कैप जो है, और अब उसको नीचे से घुमा घुमा के <laughs> समझ में नहीं आ रही थी उसको, हम लोग घुमाए जा रहे थे और वो फिर बाद में ना समझ में आया कि ये ऊपर से खुलेगा। फाइनली इसको खोला हमने, ऊपर से घुमाया तब खुली। और ये था इस तरह का शेड। अब लगा के दिखाते हैं सही से कि कैसा सा शेड आने वाला है। तो ये वाला है इसका शेड और ये लिया है हम लोगों ने। तो ये था हम लोगों का मेकअप का सामान सारा। तो यहाँ पर देख सकते हैं इसका शेड अच्छा है ना। फोकस हम कर रहे हैं, फोकस करके दिखाएं, इसमें कैमरा बार बार फोकस करना छोड़ देता है। तो अब हो चुका है खाली, देख सकते हैं ये सिंपल सा एक बॉक्स था बस। तो उसमें अब हम लोग ये सारा सामान वापस रखेंगे और चलते हैं नेक्स्ट पाउच की तरफ। तो उसमें भी दिखा देते हैं कि क्या क्या है। और इस पाउच में ना जैसे शैम्पू है, कंडीशनर है, और ये पिंक वाले में क्रीम वगैरह की चीज़ें हैं, जैसे मॉइस्चराइजिंग क्रीम, फेस क्रीम, ये सारा ये सब कुछ। तो यहाँ पर ये बॉडी लोशन है और कंडीशनर है, फेस वॉश है, और ये क्या है पर्पल वाला शावर जेल, और ये जो होता है ना डिओड्रेंट स्प्रे वगैरह, बॉडी स्प्रे वगैरह, वो सब कुछ है। तो ये सारी चीज़ें थी और बाकी वाइप्स, क्रीम्स, ये सब कुछ है। तो अलग अलग पाउच में करके अलग अलग तरीके से रख दिया था कि नहाने से रिलेटेड सारी चीज़ें एक पाउच में हों और क्रीम्स वगैरह जो हैं वो एक पाउच में हों, तो ताकि आसानी रहे, एक एक <laughs> पाउच उठाओ और अपना काम कर लो। तो ये क्रीम है, ऐसे normal cream, normal day cream जो होती है वो है। और जैसे पिंक वाला जो पाउच है ना उसमें क्रीम्स ही वगैरह, क्रीम, वाइप्स, ये सारी चीज़ें रखी थी। तो ये था हमारा आज का व्लॉग। उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छा लगा हो। Thank you for watching.